तालिश पत्र आपके लंग्स के लिए यानी आपके फेफड़ों के लिए विशेष रूप से ज्यादा लाभकारी होते हैं। जिन लोगों को सांस फूलने की शिकायत हो, जिन लोगों को कफ भरा हुआ रहता हो, हर समय खांसी रहती हो या पुरानी खांसी की शिकायत हो, इन तरह की सभी शिकायतों में तालिश पत्र का उपयोग विशेष रूप से फायदेमंद होता है। तो आज के इस वीडियो में हम तालिश पत्र के बारे में चर्चा करेंगे। हम जानेंगे तालिश पत्र के क्या क्या फायदे होते हैं, किन किन रोगों में उपयोगी होता है और किस प्रकार से आप तालिश पत्र का प्रयोग करके किस प्रकार से आप फायदा ले सकते हैं। तो तालिश पत्र के विषय में पूरी जानकारी के लिए वीडियो अंत तक देखिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Prateek Agrawal, Ayurvedic consultant, Ayushman Ayurveda YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। तो बात करते हैं कि तालिश पत्र के क्या क्या गुण होते हैं। तो तालिश पत्र लघु है और तीक्ष्ण है, यानी यह पचने में हल्का होता है, शरीर में हल्कापन लाने वाला होता है, तीक्ष्णता के साथ कार्य करता है, सूक्ष्म अवयवों में यह शीघ्र ही पहुंच जाता है। इसके अलावा यह तिक्त रस युक्त होता है, यानी स्वाद में यह कड़वा होता है और थोड़ा सा इसमें मीठा रस भी होता है, यानी थोड़ा सा मीठापन भी लिए हुए यह रहता है। इसकी जो तासीर होती है वह गर्म तासीर का है, यानी उष्णवीर्य औषधि यह होती है। और यह कफ और वात दोष का शमन करने वाला है, यानी कफ वात दोष जन्य रोगों में इसका प्रयोग फायदेमंद होता है। तालिश पत्र का जो मुख्य कार्य है वह आपके फेफड़ों पर, लंग्स पर रहता है। यह आपके लंग्स की क्रियाशीलता को विशेष रूप से ज्यादा बढ़ा देता है। जिन लोगों को भी सर्दी जुकाम की शिकायत रहती हो, जिन लोगों को भी सीने में कफ भरा हुआ रहता हो, गले में कफ भरा हुआ रहता हो, या जिन लोगों को बोलने में भी दिक्कत होने लगती हो, गले में कफ भरा रहता हो, इन सभी लोगों के लिए तालिश पत्र विशेष रूप से ज्यादा उपयोगी होता है। कई लोग इस प्रकार के होते हैं जिनको पुरानी खांसी हो जाती है और हर समय खांसी बनी रहती है, ऐसे लोगों के लिए तालिश पत्र विशेष रूप से उपयोगी है। यह कफ निस्सारक होता है, यानी कफ को बाहर निकालने वाला होता है। यह एक एक्सपेक्टोरेंट की तरह कार्य करता है। इसके प्रयोग से जो सीने में भरा हुआ कफ होता है, जो गले में भरा हुआ कफ होता है, वह पिघल पिघल कर बाहर निकलने लगता है। इसके अलावा बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्हें कफ भी होता है और बुखार भी हो जाता है, यानी जिनको वात श्लेष्मिक ज्वर हो, यानी जिनके सीने में कफ भरा हुआ हो और बुखार भी हो, ऐसी अवस्था में भी तालिश पत्र विशेष रूप से ज्यादा फायदेमंद होता है। यह बुखार को भी उतारने वाला होता है और कफ को बाहर निकालने वाला यह होता है। कई लोग इस तरह के होते हैं जिनको सांस फूलने की शिकायत रहती है और उनके फेफड़ों में सूजन आने लग जाती है, ब्रोंकाई में सूजन आने लग जाती है, जो श्वास नली होती है उनमें सूजन आने लग जाती है। इस सूजन के कारण उन्हें सांस लेने में तकलीफ होने लगती है। तो इस तरह की अवस्था में तालिश पत्र विशेष रूप से ज्यादा फायदेमंद है।
यह सूजन को कम करने वाला होता है, एंटी इंफ्लेमेटरी की तरह कार्य करता है और सूजन को कम करके फेफड़ों में फंसे हुए कफ को बाहर निकालकर यह आपको सांस लेने में आसानी दिलाता है और जो आपकी सांस फूलने की समस्या ज्यादा होती है उसे कम करने में यह आपकी मदद करता है। कई लोग इस तरह के होते हैं जिन्हें ट्यूबरकुलोसिस की शिकायत हो जाती है, जिन्हें राजयक्ष्मा नामक रोग हो जाता है, तो ऐसी अवस्था में भी तालिशपत्र विशेष रूप से ज्यादा फायदेमंद होता है। इसके अलावा तालिशपत्र दीपन का कार्य करता है, आपकी जठराग्नि को प्रदीप्त करता है, पाचन शक्ति बढ़ाने वाला होता है, रोचन होता है यानी खाने में रुचि को पैदा करने वाला यह होता है। इसके अलावा इसे वातानुलोमन कहा गया है, यानी जिन लोगों को ज्यादा पेट में वायु घूमने की शिकायत रहती हो, पेट फूला रहता हो, अफारा की शिकायत हो जाती हो, इस तरह के रोगों में तालिशपत्र विशेष रूप से फायदेमंद रहता है। इसके अलावा तालिशपत्र मूत्रजनक है, यानी आपके मूत्र की मात्रा को बढ़ाने वाला है, शरीर में बल को बढ़ाने वाला यह होता है। अब मैं आपको बता देता हूं कि आप तालिश पत्र का प्रयोग किस प्रकार से कर सकते हैं। तालिश पत्र आपको बाजार में पंसारी के यहाँ आसानी से मिल जाएगा। इसको आप लेकर इसका चूर्ण बनाकर प्रयोग कर सकते हैं। पंसारी के यहाँ से लेते समय यह ध्यान रखना चाहिए कि तालिश पत्र हमेशा ही उत्तम क्वालिटी का हो, अच्छी क्वालिटी का ही तालिश पत्र खरीदना चाहिए। तो इसको चूर्ण बनाकर आप प्रयोग कर सकते हैं और 3 ग्राम से लेकर 5 ग्राम तक की मात्रा में इसका प्रयोग किया जा सकता है। इसका प्रयोग आप शहद के साथ कर सकते हैं। इसमें अगर आप चाहें और अच्छे रिजल्ट लेने के लिए इसमें बराबर मात्रा में सितोपलादि चूर्ण का प्रयोग भी मिलाकर किया जा सकता है। सितोपलादि चूर्ण को बराबर मात्रा में मिलाने से तालिश पत्र का प्रभाव भी काफी ज्यादा बढ़ जाता है और सितोपलादि चूर्ण भी आपके लंग से संबंधित रोगों के लिए विशेष रूप से उत्तम दवा है। तो अगर आप छाती के रोगों के लिए, फेफड़े के रोगों के लिए तालिश पत्र का प्रयोग कर रहे हैं तो सितोपलादि चूर्ण बराबर मात्रा में मिलाकर और शहद के साथ इसका प्रयोग करने से आपको ज्यादा फायदा मिलेगा। दिन में 2 बार इसका प्रयोग आपको करना चाहिए। इसके अलावा तालिश पत्र से निर्मित तालिशादि चूर्ण का प्रयोग भी किया जा सकता है। तो दोस्तों, तालिश पत्र से संबंधित यह जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइएगा। और अगर आप किसी भी आयुर्वेदिक जड़ी बूटी का, किसी भी आयुर्वेदिक औषधि का प्रयोग करें तो अपने नजदीकी चिकित्सक से सलाह लेकर ही करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।